हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे आटे से क्रिस्पी नमक पारा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक कप आटा ले लेंगे और वन फोर्थ कप सूजी लेंगे, जिससे कि ये क्रिस्पी बनेगा नाश्ता। और इसमें अजवाइन एक चम्मच ले लेंगे, इस तरह से क्रश करके। और स्वाद के अनुसार ये आधा चम्मच नमक ले लेंगे। और अगर तीखा पसंद करते हो तो एक चम्मच Chilli flakes ले लेंगे और चार चम्मच घी या refined oil ले लेंगे। और थोड़ी सी धनिया पत्ती या कसूरी मेथी ले लेंगे और इस तरह से इसको मिक्स कर देंगे। इस तरह से मुट्ठी बंधने लगे तो समझिए कि आपका मोयन परफेक्ट पड़ा है। और ये पानी डाल के एकदम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। सूजी है इसीलिए टाइट डो नहीं तैयार कीजिएगा, नहीं तो फिर ये सूजी फूल लेगा नहीं। और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। अब साटा बनाते हैं। इसके लिए दो चम्मच घी ले लेंगे और एक चम्मच गेहूं का आटा ले लेंगे और इसको करके इस तरह से मिक्स कर देंगे। ये मिक्स हो गया। अब आटे की तरफ आते हैं। ये आटे की लोई तोड़ के इस तरह से मस लेंगे इसको और एक पेड़ा बना लेंगे और इसको अब बेलना शुरू करेंगे। जितना पतला बेल सकते हैं बेल लीजिएगा रोटी जैसा। देखिए इस तरह से बिल्कुल पतला रोटी जैसा बेल लिए हैं। अभी जो साटा बनाए थे ना उसको इसके ऊपर लगा देंगे, इस तरह से लगा देंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसा बना है। और इस तरह से दबाते हुए इसको टाइट फोल्ड करना है जिससे कि इसका लेयर पता चले। और बीच से इसको पहले काट देंगे जिससे इसका देखिए लेयर पता चल रहा है। और इसको एक एक इंच पे इस तरह से काट देंगे या जैसा बड़ा चाहते हैं उस हिसाब से काट ले लेंगे। कि इस तरह से इसको एक दबा देंगे। देखिए इसका लेयर एकदम से पता चल रहा है। सभी को इस तरह से दबा के प्लेट में रख देंगे। दूसरी लोई को भी वैसे ही करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए एक फिर ले लेते हैं, इसकी पूरी बना देते हैं। इस तरह से एकदम पतला बेलेंगे और इस तरह से साटा आधे में लगाएंगे।
और इसको फोल्ड कर देंगे और फिर वन फोर्थ में लगाएंगे और फिर से इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड कर देंगे। एक और करके दिखाते हैं। इस तरह से पतला बेल लेंगे। देखिए इसका लेयर बिल्कुल दिख रहा है। और आधे में लगाएंगे, इस तरह फोल्ड करेंगे और फिर वन फोर्थ में लगाएंगे, फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे। लेयर जब इधर दिखने लगे तो इसको थोड़ा सा दबा के चिपका देंगे। देखिए इस तरह से सारा तैयार कर लिए हैं। अब कढ़ाई को गरम करेंगे और तेल जब गरम हो जाए तब इसको डाल के लो टू मीडियम गैस पे इसको क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे। इसको बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि चारों तरफ से अच्छे से क्रिस्प होके फ्राई हो। और जब इसका कलर इस तरह से हो जाएगा तो इसको निकाल देंगे। ये नाश्ता बहुत टेस्टी लगता है, बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। ये चाय के साथ खाइए या ऐसे ही खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। हमारा नाश्ता बिल्कुल तैयार हो गया है। खस्ता और टेस्टी Namak pare बिल्कुल बन के रेडी हैं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।